नमस्कार दोस्तों, मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे चैनल Screen Fixer में। दोस्तों आज जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये samsungnote20 ultra है। इसका मैं आज आपको ग्लास चेंज कर कर दिखाने वाला हूं। और दोस्तों पूरी डिटेल मैं इस vedio me aapko दूंगा कि किस तरीके से आपने note20 ultra का ग्लास ब्रोकन जो है वो आपने ग्लास ग्लास कैसे चेंज करना है। और हमारे किसी भी भाई को या किसी को भी अपना note20 ultra का ग्लास अगर चेंज कराना हो तो हमें आप कुरियर के ज़रिए भी भेज सकते हैं। और अगर आप दिल्ली एनसीआर में हैं, रहते हैं तो आप हमारे स्टोर पर भी आ सकते हैं। तो स्टोर का एड्रेस हमने अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और अगर आप दिल्ली से बाहर हैं, एनसीआर से बाहर हैं, बाहर दूर से हैं, इंडिया के किसी भी कोने से हैं, तो आप हमें कोरियर के ज़रिए अपना मोबाइल, कोई भी मोबाइल आप भेज सकते हैं। और जो एड्रेस है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप कॉल भी कर सकते हैं। जो फ़ोन नंबर मैंने दे रखा है वो मेरा नंबर है, उस पर आप कॉल कर कर पूरी डिटेल ले सकते हैं किस, और चाहे आप व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, आप इंस्टाग्राम कर सकते हैं, फेसबुक पे आप हमें, हमसे जुड़ सकते हैं, फेसबुक पेज भी आप हमारा फॉलो कर सकते हैं। तो आपका चाहे कोई भी मोबाइल हो, आईपैड हो, आपका iwatch हो, आप कोई सा भी मोबाइल हमें भेज सकते हैं। और आप अपना कोई भी मोबाइल का ग्लास, डिस्प्ले कुछ भी आपने चेंज कराना है ओरिजिनल, तो बिल्कुल आप हमें भेजें और आप अपना पूरा गारंटी के साथ अपना काम करा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसको हमने पहले सबसे पहले पूरा खोलना है। फ़ोन को हमने पहले पूरा खोल लिया है, पूरा डीअसेंबल कर लिया है, बैक ग्लास हटाया है। बैक ग्लास हटाने के बाद पूरा मदरबोर्ड हटाया है। मदरबोर्ड नीचे का जो इसका जो चार्जिंग पीसीबी है वो भी हटाया है, बैटरी हमने हटा ली है। उसके बाद हमने इसका जो फ्रंट कैमरा है दोस्तों, फ्रंट कैमरा हमने हटाना है। दोस्तों फ्रंट कैमरा हटाने के लिए आपको इसको आगे से थोड़ा सा इसको हीट करना पड़ेगा। हीट करने के बाद आपका जो फ्रंट कैमरा है वो निकलेगा, क्योंकि फ्रंट कैमरा ग्लू से चिपका होता है। इसका जो वाइट ग्लू होती है, हार्ड ग्लू होती है, वो लगा होता है। तो उसको हटाने के लिए आपको थोड़ा सा इसको हीट करना पड़ता है। तो हीट करना से आपका जो कैमरा तभी निकलेगा। आप बगैर हीट करे ज़ोर ज़बरदस्ती करेंगे तो आपका कैमरे का पत्ता कट सकता है, तो इसलिए आपने इसको हीट करना है। उसके बाद दोस्तों हम अपने 360 सेपरेटर पे इसको अब पहले अच्छे से इसको पूरा लगाएंगे और फ्रेम में ही हम इसका ग्लास सेपरेट करेंगे पहले। उसके बाद हम इसको क्लीन करेंगे। क्लीन करने के बाद हम इसको फ्रेम आउट करेंगे। फ्रेम आउट करने के बाद हम इसको पंचिंग करेंगे।
तो दोस्तों इसमें जो हमने जो इसकी जो टेम्परेचर हमने रखा है वो हमने इसमें 105 टेम्परेचर रखा है। टेम्परेचर 105 रखना है आपको। तो और देखिए अब इसमें वायर डालने की जगह कैसे बनानी है हमने। वायर डालने की जगह देखिए हमने जो ग्राइंडर कटर है उससे हमने वायर डालने की जगह बनाई है। इसमें वायर डालने की जगह के लिए आपको इसमें हल्का सा कट लगाना पड़ेगा ग्लास क्रैक करने के लिए। हमें ओनली ग्लास क्रैक करने के लिए इसमें हल्का सा कॉर्नर पे कट लगाना पड़ेगा ताकि आपको डिस्प्ले नज़र आ जाए और आप वायर डाल सकें। तो देखिए किस तरीके से कट लगाना है वो आप देख लें vedio me, मैंने आपको पूरा क्लियर नज़र आया है, क्लियर दिखाया है मैंने आपको कि आप किस तरीके से कट लगा सकते हैं। कट लगाने का मकसद हमारा सिर्फ यही है कि हमने इसका ग्लास क्रैक करना है। ग्लास क्रैक करने के लिए हमें कट लगाना पड़ेगा क्योंकि दोस्तों फुल डिस्प्ले है, पूरी डिस्प्ले है और अगर आप ऐसे अंदाजे से इसमें वायर डालेंगे तो आपकी वायर जो है वो डिस्प्ले में भी घुस सकती है। तो इसलिए आप इसमें कट लगाकर उसके बाद डिस्प्ले आपकी नज़र आए तब आपने इसमें वायर डालनी है। अगर आप अंदाजे से डालेंगे तो आपकी डिस्प्ले ख़राब होने का चांस है। तो आपने कट लगाकर ग्लास क्रैक कर कर उसके बाद आपने वायर डालनी है। और दोस्तों वायर इसमें हमने 0.35 mm की इसमें वायर हमने यूज़ की है। तो वायर इसमें आपने 0.35 mm वायर इसमें यूज़ करनी है। और अब देखिए जैसे कि जगह आपकी बन चुकी है वायर डालने के लिए। वायर डालने की जगह दोस्तों आपको तभी पता लगेगी जब आपको डिस्प्ले नज़र आ जाए। अगर आपको डिस्प्ले नज़र आ रही है तो अब आपने इसमें वायर डालनी है। तो अब जैसे कि डिस्प्ले इसमें नज़र आ गई हमें, तो अब हमने इसमें वायर डाली है। वायर दोस्तों देखना किस तरीके से वायर इसमें चलानी है, ये आप बड़े ध्यान से देख लेना। थोड़ी कर्व ज़्यादा एलसीडी होती है ये, तो वायर इसमें आपने अच्छे से चलानी है। जिस तरीके से वायर आपको दिखा रहे हैं उस तरीके से आपने वायर चलानी है। और दोस्तों vedio को प्लीज़ लाइक तो ज़रूर किया कीजिए और vedio को आपने शेयर भी करना छोड़ दिया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है तो शेयर आप vedio को ज़रूर कीजिए। आपकी आपसे एक मेरी रिक्वेस्ट रहती है कि vedio को प्लीज़ हमारी को शेयर ज़रूर किया कीजिए ताकि किसी और का भी भला हो सके। तो देखिए वायर कैसे चलानी है, वायर देखिए किस तरीके से चलानी है। देखिए वायर हमने डाल दी है। अब वायर हमने चलानी किस तरीके से है वो आपने बड़े ध्यान से देखना है, वायर किस डायरेक्शन में कैसे कैसे वायर चलानी है।
तो देखिए, अगर आप पहली बार हमारी vedio देख रहे हैं और पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना तो ज़रूर कर लें आप, ताकि आपसे डेली ऐसी ऐसी नॉलेजेबल vedio आपसे मिस ना हो। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए बिल्कुल आप वायर कैसे चल रही है, वायर आपको कैसे चलानी है। देखिए वायर आपने चलानी कैसे है, वायर मैंने आपको दिखाई किस तरीके से वायर चलानी है आपने। दोस्तों देख लीजिए, वायर बिल्कुल स्मूथ वायर चलती है दोस्तों, आपको ज़ोर ज़बरदस्ती बिल्कुल नहीं करनी है इसमें। अब देखिए वायर, हाँ देख लीजिए मैं किस तरीके से वायर चला रहा हूँ। आप बिल्कुल वायर की डायरेक्शन बिल्कुल देखा करें। और दोस्तों सारी चीज़ें क्लियर बताने का एक ही मकसद है कि किसी भाई को कोई दिक्कत ना आए। और अगर फिर भी दिक्कत आती है तो दोस्तों ट्रेनिंग के लिए आप बिल्कुल आ सकते हैं, ट्रेनिंग का पूरा इंतज़ाम है, ट्रेनिंग के लिए अब कोई दिक्कत नहीं है, जब मर्जी आप ट्रेनिंग के लिए आ सकते हैं। और ट्रेनिंग के लिए अगर आपने आना है तो आ, मैंने अपना फ़ोन नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कॉन्टैक्ट आप कर सकते हैं। आपको जब भी आना हो तब आप आ सकते हैं, अब ट्रेनिंग के लिए कोई समस्या नहीं है। पूरी एज की ट्रेनिंग, आईफोन पूरे, आई वॉच, आईपैड, अगर मेरा भाई कोई भी L C D, L E D, T F T का काम कर रहा है और एज में अपडेट होना चाहता है तो बिल्कुल आप ट्रेनिंग के लिए आ सकते हैं। वैसे हमने अपनी वीडियोस में पूरा आपको दिखाया है, पूरा बताया है, अगर फिर भी आपको तसल्ली नहीं है तो बिल्कुल आप ट्रेनिंग के लिए आ सकते हैं। तो देखिए ग्लास हमारा सेपरेट हो चुका है और सेपरेट ग्लास होने के बाद मैंने आपको एक बार डिस्प्ले चेक कराई है। और डिस्प्ले देखिए दोस्तों, उसके बाद हमने डिस्प्ले को हमने बाहर निकालना है, फ्रेम से हमने बाहर निकालना है। डिस्प्ले बाहर निकालने के लिए दोस्तों देखिए इस तरीके से हमने इसकी डिस्प्ले बाहर निकालनी है। नीचे आपने देखना है, नीचे इसका पेन का पत्ता है वो उसका भी बहुत ध्यान रखना है। और डिस्प्ले देखिए किस तरीके से बाहर निकालनी है वो भी आप बड़े ध्यान से देख लेना। देखिए किस तरीके से पन्नी, आपको जो हार्ड पन्नी है वो किस तरीके से चलानी है। और दोस्तों फैलकॉन का आपने ज़रूर यू, यूज़ करना है इसमें, सूखी आप पन्नी ना चलाएं, आपने बार बार इसमें फैलकॉन यूज़ करना है, हल्का हीट करना है और फैलकॉन यूज़ करना है, तो बड़े आराम से आपकी डिस्प्ले बाहर आती चली जाएगी।
फैलकॉन दोस्तों बहुत ही अच्छी चीज़ है। फैलकॉन से आपका कोई भी डिस्प्ले, कोई भी डिस्प्ले में प्रॉब्लम नहीं आती है। फैलकॉन एक बहुत ही अच्छा लिक्विड है। बाकी लिक्विड बहुत ज़्यादा हार्ड है, तो फैलकॉन से डिस्प्ले आपकी बिल्कुल प्रॉपर निकल जाती है, लेकिन थोड़ा सा टाइम तो लगता है, लेकिन फैलकॉन सेफ़ है। अब देखिए ये जो पीछे का ग्लू है ये हमने पूरा प्रॉपर साफ़ कर लेना है। और देखिए बिल्कुल डिस्प्ले हमारी प्रॉपर है, बिल्कुल फ्रेम से बाहर भी निकल गई है डिस्प्ले। उसके बाद भी देखिए डिस्प्ले चेक कर ली है, बिल्कुल प्रॉपर डिस्प्ले है। और दोस्तों आज मैं vedio me कुछ आपको एक नई चीज़ दिखाऊंगा। दोस्तों एक हमने रबड़ मंगाई है, एज के लिए प्रॉपर एक रबड़ मंगाई है। हर मॉडल आपका इस पे पंच हो सकता है। तो अगर किसी भाई को ये रबड़ चाहिए तो वो हमें कांटेक्ट कर सकता है, हम ये रबड़ आपको कोरियर के ज़रिए भेज देंगे। तो ये देखिए एज मॉडल कोई भी हो आपका, वो इस पे आप बिल्कुल पंच कर सकते हैं। और बढ़िया फिनिशिंग आती है, कोई बबल नहीं आता, कोई बबल नहीं रहता। बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। ये मैंने खुद यूज़ की है तभी मैंने ये मंगाई है और काफ़ी अच्छा इसका रिज़ल्ट है। तो किसी भी भाई को चाहिए तो आप कॉल करके व्हाट्सअप कर दें और अपना एड्रेस सेंड करें, पेमेंट डाल दें, आपको हम कुरियर के ज़रिए ये रबड़ भेज देंगे। तो देखिए अब डिस्प्ले पे हम ग्लास लगा रहे हैं और ग्लास सेट करने के लिए दोस्तों बहुत ही आसान तरीका है। कैमरे होल वाली जितनी भी डिस्प्ले हैं, अगर आपने कैमरे होल को होल से मिला दिया तो ऑटोमेटिक आपकी डिस्प्ले बिल्कुल सेट बैठती है, आपकी डिस्प्ले आउट ही नहीं होती। तो बहुत ही आसान तरीका है इसका बिठाने का। जिसमें कैमरा होल है उसमें आपको बिठाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो देखिए जैसे कि हमने ये डिस्प्ले बिठाई है और अब देखिए इसकी जो पंचिंग है वो हम इस रबड़ पे करने वाले हैं और आपको इसका रिज़ल्ट खुद ही पता लग जाएगा क्या इसका रिज़ल्ट है। बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है दोस्तों इस पे, बहुत ज़बरदस्त फिनिशिंग आती है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों इसमें बबल नहीं रहता, बबल आता ही नहीं है। बबल हल्का फुल्का जो बबल आता है वो आपका एक से दो मिनट में बबल चला जाता है इसका। अब देखिए पंचिंग मैं आपको दिखाता हूँ इसकी, और पंचिंग आप देखकर मुझे ज़रूर कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको इस रबड़ की पंचिंग कैसी लगी है और कैसी इसकी फिनिशिंग आई है। डिस्प्ले की फिनिशिंग भी आपको मैं दिखाऊंगा।
आपने ज़रूर बताना है मुझे कमेंट में, आपके कमेंट का मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहेगा। और दोस्तों हर कमेंट का मैं आपको जवाब देता हूं, तो आपने कमेंट में ज़रूर बताना है कि आपको इसकी फिनिशिंग कैसी लगी है और ये रबर मोल्ड जो है ये इसकी कैसी परफॉर्मेंस आपको लगी है। अब दोस्तों नेक्स्ट जो वीडियो आएगी वो नेक्स्ट वीडियो आपको दूसरी मशीन की पंचिंग की भी आपको वीडियोस मिला करेंगी। तो अब हमने अलग-अलग मशीनें मंगानी स्टार्ट कर दी हैं, तो आपको अब दिक्कत नहीं आएगी। अलग-अलग मशीनों पे आपको मैं डिस्प्ले की पंचिंग की सेटिंग आपको दिखाया करूँगा, तो वीडियो आप ज़रूर देखा करें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। तो देखिए, अब देखिए फिनिशिंग और बबल देख लिए, बबल छोटे-मोटे बबल हैं, ये एक से दो मिनट में आपके बबल चले जाते हैं। दोस्तों शेयर करना ना भूलें, वीडियो वीडियो ज़रूर शेयर किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब आप नहीं करेंगे तो दोस्तों मोटिवेशन कहाँ से मिलेगा। चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब देखिए फिनिशिंग आप ज़रूर देखना, फिनिशिंग देखना इसकी डिस्प्ले की आपको कैसी फिनिशिंग लगी है। अब मैं आपको फिनिशिंग चेक करा रहा हूँ, देखिए फिनिशिंग बताइए आप। और एक भी बबल आपको नज़र आए तो भी मुझे बता देना, एक भी बबल। अगर बबल का आपको कोई हल्का सा आपको कोई पॉइंट भी मिले तो भी बता देना। बबल दोस्तों इतनी बढ़िया फिनिशिंग इस रबड़ पे आती है, बबल का सवाल ही नहीं आता, बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो देख लीजिए। अब दोस्तों इसकी हम फिटिंग करेंगे, पैक करेंगे फ़ोन को पूरा। तो फ़ोन को पैक करने के लिए दोस्तों आप इसमें गैस किट भी लगा सकते हैं, और गैस किट अगर आपके पास नहीं है अवेलेबल तो आप इसको ग्लू से भी पैक कर सकते हैं। तो हमने इसमें ग्लू लगाया है, ग्लू से पैक किया है। तो देखिए डिस्प्ले आपको चेक कराता हूँ। देखिए बिल्कुल डिस्प्ले की बिल्कुल फिनिशिंग एकदम ज़बरदस्त फिनिशिंग आई है। रबड़, ये इस रबड़ पे हमने काफ़ी सारी डिस्प्ले पंच की हैं और दोस्तों बहुत ही अच्छी इसकी रिज़ल्ट है, बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट है। तभी मैंने आज vedio me aapko ये रबड़ दिखाया है। अगर किसी भी भाई को चाहिए तो आप हमें व्हाट्सएप करें, अपना एड्रेस भेज दें, हम आपको कुरियर के ज़रिए भेज देंगे। आप हमें पेमेंट कर दें, अपना एड्रेस सेंड कर दें, हम आपको कुरियर के ज़रिए भेज देंगे। अब देखिए यूवी दोस्तों, यूवी कर, यूवी का एज मॉडल में बहुत ही एक ज़रूरी ज़रूरी हो जाता है एज डिस्प्ले को आपको यूवी करना। तो यूवी भी आप बहुत ज़रूर कर लिया करें। यूवी से दोस्तों रिटर्न बबल का जो आपकी प्रॉब्लम है वो नहीं आती है। तो यूवी भी, भी एक बहुत ज़रूरी है एज मॉडल के लिए। अब देखिए फ़ोन मैं पूरा पैक कर लेता हूँ। फ़ोन पैक करने के बाद दोस्तों पूरा आपको अच्छे से फिनिशिंग में दिखाऊंगा। आप मुझे ज़रूर बताना है आपने कि इस note20ultra की आपको फिनिशिंग कैसी लगी है। और किसी भी भाई को note20ultra अगर का, उसका ग्लास चेंज कराना हो तो बिल्कुल करा सकता है। और रिस्क दोस्तों पूरा हमारा ही होता है, डिस्प्ले का रिस्क हम अपना लेते हैं। अगर आपकी डिस्प्ले प्रॉपर है, ओके है, अगर ओनली ग्लास उसका क्रैक है और डिस्प्ले आपकी प्रॉपर ओके है तो हमारा ही रिस्क होगा। हम आपका कोई रिस्क नहीं देते, हम अपने रिस्क पे ही काम करते हैं। तो देखिए दोस्तों पूरा हमने फ़ोन पैक कर लिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक तो ज़रूर करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.